हेलो गाईज वेल्कम बैक टो माई चैनल आज मैं आपके साथ शेर करने जा रही हूं वायरल आई मेकप लुक एंड इस आई लुक को क्रेट करना बहुत ज़्यादा इजी है तो अगर आप जानना चाते हैं यह आई लुक मैंने किस तरह से क्रेट कया है तो वीडियो में बने कर रही हूं उसके बाद आई लिट पर जो भी डार्कनेस है उसको हाईड करने के लिए मैं कंसीलर का यूज कर रही हूं कंसीलर अपलाई करने के बाद मैं उसको ब्लेंड कर लोंगी एक फ्लैट ब्रश की हैल्प से मैंने आउटर वी पे टेप अपलाई कर ली है अब हम आई मेकप स्टार्ट करेंगे मैंने यहाँ पे ब्राउन कलर का आईशेड़ो पिक किया है एक फ्लफी ब्रश की हैर्प से और मैं उसको अपनी क्रीज लाइन में अपलाई कर रही हूं मैं आईशेड़ो को प्लेस करके तब तक ब्लैंड करती रहूंगी जब तक मुझे मेरे डिजार आमाउन का कलर नहीं मिल जाता नेक्स्ट एक पैंसल ब्रश की हैर्प से मैं ब्लैक कलर का आईशेड़ो पिक कर रही हूं मैं अपनी आउटर भोड़ पर अपलाई कर लोगी उसके बाद मैं इसको ब्लैंड कर लूगी नाइशेड़ो को ब्लैंड करूँगी प्रिविस स्ट्राप को मैं फिरसे रीपीट कर रही हूं एंड मैं तब तक इसको repeat करती रहूंगे जब तक मुझे मेरे desire amount का color नहीं मिल जाता next मैं flat brush का use कर रही हूँ अपनी crease को cut करने के लिए and मैं यहाँ पे एक half cut crease draw करूँगी small brush की help से मैं concealer की edges को blend कर रही हूँ उसके बाद मैं flat brush की help से जहाँ पे मैंने concealer लगाया है उसके उपर मैं shimmery eyeshadow place करूँगी अब मैं edges को blend कर रही हूँ एक small brush की help से ताकि मेरा eyeshadow blended दिखे next मैं dark brown color का eyeshadow pick करके अपनी lower lash line को smudge out कर रही हूँ उसके बाद मैं black eyeshadow pick करके अपनी lower lash line को smudge out करूँगी next मैं kajal apply कर रही हूँ काजल लगाने के बाद मैं eyeliner apply कर रही हूँ and मैं यहाँ पर एक wing eyeliner apply करूँगी eye look को complete करने के लिए मैं mascara apply कर रही हूँ and this is the final look आपको यह video कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताईए का तब तक के लिए bye bye मैं मिलती हूँ आपसे अपनी next video में पजू कर से लेईू आपसे लेदाँ अऑसे कर दूए